अभी तक आप ये सुनते आए होंगे कि पुलिस ने इस अपराधी को पकड़ने के लिए इतने रुपए की इनाम राशि घोषित की है, मगर क्या कभी आपने ये सुना है कि एक बंदर पर भी इनाम घोषित किया गया है? क्या हुआ, चौंक गए? जी हाँ, ये किस्सा सच है। Rajgarh से ऐसा ही मामला सामने आया है, जहां एक बंदर को पकड़ने के लिए इनाम घोषित किया गया है। नगर पालिका अध्यक्ष ने बंदर को पकड़ने के लिए इक्कीस हजार रुपए की राशि का इनाम रखा है। मगर यहाँ एक सवाल ये भी उठता है कि आखिर नगर पालिका अध्यक्ष को ऐसा क्यों करना पड़ा? तो चलिए आपको इसके पीछे की वजह भी बता देते हैं। दरअसल Rajgarh जिले में एक बंदर ने कोहराम मचाकर रख दिया है। बताया जा रहा है कि पिछले दो हफ्ते में 40 से अधिक लोगों को बंदर अपना शिकार बना चुका है, जिसकी वजह से पूरे Rajgarh नगर में दहशत का माहौल है और नगर की कॉलोनियों में सन्नाटा पसरा हुआ है। बंदर के आतंक से घायल हुए लोगों ने बताया कि लोग बंदर के खौफ में हैं, लेकिन वन विभाग के द्वारा इसे पकड़ने के लिए कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किया गया है। बंदर के दहशत की वजह से लोगों में खौफ बना हुआ है। पिछले दो हफ्तों से स्थानीय लोग घर से निकलने के पहले सोच में पड़ जाते हैं। बताया जा रहा है कि Rajgarh नगर में लॉकडाउन लगा हुआ है। नगर पालिका के द्वारा बंदर को पकड़ने के लिए कई प्रयास किए गए हैं, लेकिन उसे खाली हाथ लौटना पड़ा है। इसी बीच नगर पालिका अध्यक्ष विनोद साहू ने आज घोषणा की है कि जो भी बंदर को पकड़ेगा उसको इक्कीस हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि Rajgarh नगर के युवा सुबह से उठकर बंदर की तलाश में जुट जाते हैं ताकि नगर में दहशत का माहौल खत्म हो जाए, लेकिन अभी तक बंदर युवाओं के कब्जे से बाहर हैं। बता दें कि बंदर रोजाना किसी न किसी व्यक्ति को अपना शिकार बना लेते हैं। इसके अलावा बताया जा रहा है कि परेशान लोगों ने कलेक्टर से भी मुलाकात की थी और उनको समस्या के बारे में जानकारी दी थी। हालांकि अब ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन उस बंदर को पकड़कर इनाम का हकदार बनता है।